हेलो किसान भाइयों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल sn_tech_agriculture में स्वागत है। किसान भाइयों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा किसान भाई कि अपनी गन्ने की फसल से एक आंख से 20 कल्ले आप कैसे करके निकाल सकते हैं, कैसे करके ले सकते हैं, एक अच्छा और रिकॉर्ड पैदावार कैसे करके ले सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए किसान भाइयों, तभी आपको जानकारी मिल पाएगी। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं किसान भाइयों, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ हंड्रेड परसेंट किसान भाइयों आप एक आँख से बीस कल्ले निकाल सकते हैं। अगर आप इस विधि का प्रयोग करेंगे, जो मैं उर्वरक बताऊँगा इन चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो आप हंड्रेड परसेंट किसान भाइयों मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप एक आँख से बीस कल्ले निकाल सकते हैं। तो आप इस वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिए किसान भाइयों, आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको एक सही और एक सटीक जानकारी मिल पाएगी। जो हमारे किसान भाई हमारे चैनल पर नए हैं, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे जो हमारी बातें हैं, हमारी सभी बातें सभी किसान भाई तक पहुँच सकें और वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ले सकें। क्योंकि किसान भाई इस वीडियो में मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, जो मैं प्रैक्टिकल करता हूँ वही बातें मैं इस वीडियो के माध्यम से सभी किसान भाइयों तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसलिए हमारे जो किसान भाई हैं ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ले सकें। किसान भाई आपको बिना कम खर्चे में एक अच्छा सही रिकॉर्ड तोड़ पैदावार कैसे ले सकते हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए किसान भाइयों। किसान भाई मैं आपको बताना चाहूँगा, जब हमारे किसान भाई गन्ने की फसल की बुआई करते हैं तो किसान भाई आपको उस समय एक चीज़ का बेहद ध्यान रखना है, आपको इस चीज़ को बिल्कुल नहीं भूलना है। जितनी हमारी गन्ने की ज़मीन में नमी होगी, लचीलापन होगा, हमारी मिट्टी एकदम मुलायम होगी, उतना हमारा जो गन्ने की फसल है उसमें टिलरिंग अच्छी होगी। किसान भाई ये हमारी पहली चीज़ है। किसान भाई आपको नोट करना है कि हमारी गन्ने की ज़मीन में अच्छी नमी नमी होना चाहिए। अगर नमी होगी किसान भाइयों, लचक होगी हमारी मिट्टी में, तो हमारी गन्ने की अच्छी टेलरिंग होगी। और किसान भाई मैं आपको उर्वरक बताने वाला हूँ, इन उर्वरक का अगर आप छिड़काव करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ किसान भाइयों आप एक आँख से बीस कल्ले निकाल सकते हैं। क्योंकि ये मेरा खुद का तजुर्बा है किसान भाइयों, आप इस चीज़ को ध्यानपूर्वक सुनिएगा और आप मात्रा जो मैं बता रहा हूँ, अगर आप सही मात्रा का प्रयोग करते हैं तो आप गारंटी से आप निकाल सकते हैं। किसान भाइयों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको किन किन उर्वरकों का प्रयोग करना है। तो किसान भाइयों मैं इसमें बताने वाला हूँ कि आपको सबसे पहले 10 किलोग्राम सागरिका, किसान भाइयों मात्रा का ध्यान रखें आप, मैं एक एकड़ के बारे में बता रहा हूँ, एक एकड़ में आपको ये प्रयोग करना है, 10 किलोग्राम सागरिका और 50 किलोग्राम यूरिया। किसान भाइयों उसके बाद सात से लेके आठ किलोग्राम आप कोई भी खरपतवार नाशक का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कालिया आता है या कोई अन्य टेक्निकल आता है उसका प्रयोग कर सकते हैं। और किसान भाइयों आपको सल्फर का प्रयोग जरूर करना है। चौथी जो हमारी चीज़ है किसान भाइयों, आपको सल्फर का प्रयोग करना है चार से लेके पाँच किलोग्राम, चार से लेके पाँच किलोग्राम आपको सल्फर का प्रयोग करना है किसान भाइयों। आप ये चारों खादों का प्रयोग करेंगे किसान भाइयों तो आप, क्योंकि किसान भाइयों मैं आपको बताना चाहूँ कि इसमें सागरिका का क्या रोल होता है। किसान भाइयों सागरिका में इतने सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमारी फसल में डिफिशियंसी रह जाती है, वो सारी डिफिशियंसी को सल्फर पूरा कर देता है। तो किसान भाइयों आपको अपने गन्ने की फसल में सागरिका का अवश्य प्रयोग करना है। सागरिका की मैंने एक सिंगल वीडियो बनाई है, आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। सागरिका में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, तो आपको सागरिका और ये जो चार मैंने आपको उर्वरक बताए, इन चारों उर्वरकों का अच्छे से आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि सामने आप जो सल्फर लेते हैं वो पाउडर फॉर्म में लेना है, आपको दानेदार नहीं लेना है, आपको पाउडर फॉर्म में ही लेना है। तो इन चारों का आप अच्छी तरीके से मिक्स करके, मिक्स करने के बाद किसान भाइयों आप इसका छिड़काव कर दीजिएगा। अगर आप इसका जो आप छिड़काव कर देंगे किसान भाइयों तो आपकी जो गन्ने की फसल आने वाली है बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छी आने वाली है। अगर आप इन चीज़ों का प्रयोग करें किसान भाइयों, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपकी जो गन्ने की फसल है उससे एक आँख से आप बीस कल्ले ले सकते हैं। तो किसान भाई आशा करते हैं हमारी दी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और आपका कोई डाउट रह जाता है गन्ने की फसल के रिलेटेड तो किसान भाई आप हमें डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या हमारे Facebook page, Instagram page, Twitter page पे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैसेज करके पूछ सकते हैं। आपका जो सवाल होगा मैं उसका तुरंत ही जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो आशा करते हैं किसान भाई मैं आपको सही और एक सटीक जानकारी दे पाया हूँ। अगली वीडियो मिलते हैं किसान भाइयों नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद किसान भाइयों।